सबसे जानलेवा अबस्टिकल कोर्स और मेरा दोस्त मैक यहाँ इसे पूरा करने की कोशिश करेगा वो भी 200 फीट नीचे गिरे बिना जब भी तुम तयार हो मैक यह पहए हवा में है जरा इसे देखो और यह बस उन कई जानलेवा कर्दना और पूरी तरह से पागल कर देने व तो मैं कभी नहीं कर पाँगा वो मुझे जून नहीं बारा था वो सकते है वो पेली लेवल भी पूरी ना कर पाए और दो जाम्प और अब यह लास्ट जंप पता नहीं दूर कैसे कुदूंगा और हां मुझे उसे सबसे मुश्किल बनाने ही पड़ा वहां दो हैमर्स जू अब इसे सेलिबरेट मत करो यह उन छे अबस्टिकल कोर्सिस को पुरा करना होगा अगर वो उन आग लाग डॉलर्स को घर ले जाना चाहता है मैं क्या तुम तयार हो मुझे नहीं पता और जवाब है नहीं क्यूंकि अभी हम सेक्रोफीट हवा में नहीं है हम उपर लेवल टू में स्वागत है जैसा कि मैंने पहले कहा था यह लेवल ज्यादा मुश्किल है अब आखों से पट्टी हटा दो तुम्हारे सामने हैं वो दो गेम्स जो हम बच्पन में खेला करते थे बैलंस बीम और मंकी बास तुम्हें बस दोनों में से एक को चुनकर यहां तक पहुचना है और हाँ अपना हारनस उतार दो नए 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 अगर किसी भी वजह से वो इस अप्सिकल तुम्हें क्या लगता है उरे आठ लाग डॉलर्स जीतना असान होना चाहिए ओ गौड ठीक है तो लगता है वो मंकी बास कुछ उनेगा उसे नीचे आते देखकर बहुत डर लग रहा है एक बार उस पहले बार पर जूलने के बाद वो वापस नहीं जा पाएगा देखते ह नीचे मत देखना अब वापस नहीं जा सकता क्या चूरा ओ माइ गोड क्याना तुम जितना आगी जाओ प्योश्किल हो गणाज़ डिखेव था है मुस्किल हुत उकल वगत जाया करना हो मैं कॉरा यह थो पागल पन है किसाद वैसा मत करो नायक अगर तुम गिरते हो तो हमें नया कंटेस्टेंट नाना होगा ओ माई गॉड ठीक है बस कुछी बचे हैं वो ठीक है यह सबसे बड़ा वाला है सबसे बड़ा है वो यहां तक आ गया ओ यह कमाल का शॉट है प्लीज गिरनामक तुम बहुत करीब हो अगर आप सोच रहे हो कि मेरा यह पागल दोस्त मैग कॉल में तो यह हमारे पिछले दो चैलेंज वीडियो का ही कंटेस्टेंट है और भले ही यह उन दोरो चैलेंजिस में बुरी तरह हारा था पर लोगों ने इसे बहुत पसंद किया था और इसलिए मैं इसे खुद को साबित करने का और इन पैसों को जीतने का एक आखरी मौका दे रहा हूँ स्वागच है लेवल 3 में अब ये क्या है जिम्मि तुम्हारा अब तक का सबसे डराबना सपना देखो अब तक इस वीडियो में जितने भी अबस्टिकल कोर्सिस थे उसमें तुम्हारी ताकत को पर रखा गया जिसमें तुम बहुत अच्छे हो पर ये लवल तुम्हारी द तुम्हें इस फ्लोर की सिर्फ Green tiles पर से ही जाना होगा अब इस बटन को छोड़ दो तुम्हें ये पैटन पूरी तरह से याद करके ही आगे जाना होगा और तुम्हें फास ठीक 30 minute है जिसमें तुम्हें ये 40 tiles के रास्ते को याद करना होगा और अगर तुम गलती से भी किसी रेड स्क्वेर पर कदम रखते हो, तो तुम्हारे पैसे धमाके से उड़ा दिये जाएंगे. येलव एक राइट शील्ड. ओ माई गॉड. ये तुम्हे उस बॉम से बचाएगी. डाइमर को शुरू करो. अब तुम जाओ. और ये चला, ये बारिश इससे बहुत द्रमाटिक बना रही है. ओके, उसका पहला स्टेप, वो! रुको, जाने से पहला में बजे उसकी ज़रात नहीं है, उससे मेरी कोई मदात नहीं होगी. मैंने राइट शील्ड नहीं उठाई थी. मैंग, तुम वापस नहीं आना चाहने है, मैं मैं आपीप. ग्रो, तुम जितनी बार चाहो, बटन दबा सकते हो. अगर तुम अपने अपने अगली कदम के बार में शोर नहीं हो, तो पैसों को मत उड़ाओ. और तुम अब तक शुरू में हाँ. अबंद करो. मैं अब तक तुमने एक मिनिट में पस एक टाइल पूरी की है. ओके, थैंक्स काल. और तीस से ज्यादा टाइल्स बची है. ओके, ओके, ठीक है, चलो. तुम कितने कॉन्फिडेंट हैं कि उससे धमाका नहीं होगा. मैं जरा भी नहीं हूँ. और तुम फिर भी आगे जाओगे. मैं थोड़ा सा कॉन्फिडेंट हूँ. वो, यह सोच ही नहीं पा रहा है. अब 33 मिनिट बचे हैं. क्यूंकि तुम सोच रहे हो कि वो कदम लेना चाहिए या नहीं, मैं तुम्हें याद दिला दू कि यह आठ लाग जीतने का आखरी मौका है. अगर तुम फिर से हार जाते हो, तो हम तुम्हें वापस नहीं लाएंगे. अब आगे जाना होगा या फिर क्या करूँ? तुम किसे पूछ रहे हो, Mac? तुम चाहते हो, मैं तुम्हारी मदद करूँ मेरे पैसे जीतने के लिए. मैं खत्रा नहीं उठाना चाहता. इस पॉइंट पर Mac उस कोर्स में इतनी दूर तक पहुँच चुका था, कि हर बार फिर से रास्ता देखने के लिए उसके करीब 6 मिनिट बेस्ट हो रहे थे. कई कोशिशों के बाद भी वो पैटन का आखरी छोर भूल ही जाता था. नीचे तीन थे. वन तू तू त्री. फोर फोर. बूम. शाय शाय दिया ही है. यह ही है. ठीक है. मुझे यहां से पता नहीं है. यहां तक नहीं आया था. अभी नौ मिनिट बाखी है. जाओ तो जाकर चेक कर सकते हैं. मुझे लगा कि अब तो वो गया. यहां से मैं सिर्फ आगे की और ही जा सकता हूं. ठीक है. मुझे लगता है कि मै.. मैक. यहां वापस जा रहे हैं? यहां मेरा आखरी बार होगा. हां? ओके. ओके. फूर फूर राइटू. फूर फूर राइटू. फूर फूर राइटू. मैक ने अपना बचा हुआ आधा बग्त बार बार पैटन को रिपीट करने में बिता दिया. यह उमीद करते हुए कि आखरी बार स्टार्ट पर जाने का उसका फैसला गलत नहीं था. पर जब मैक अखरकार अपनी आखरी कोशिश करने के लिए कॉन्फरेंट हुआ. यही रास्ता है. ठीक है. तब उसे एक बहुत ही टाइट डेड्लाइन को पेस करना पड़ा. चार मिनिट से भी कम वक्त बचा है. यह का, oh my god. मैक शायद वक्त आगया है. अब कोई कुछ नहीं बोलेगा, बस तुम जाओ. अब कोई कुछ नहीं बोलेगा, बस तुम जाओ. Good luck. और फिर से आठ लाग डॉलर्स हार जाएगा. 4-4, okay. 4-4, यहां से. 1-2-3, okay. वो पिछली बार यहीं पर फंज गया था. Oh my god. Dude, वो आखर तक पहुंच रहा है. अभी बीवक्त है, अभी बीवक्त है. अभी बीवक्त है. Okay, that's what my god, withmot़ 3-2, go! तुमने कर दिखाया, तुमने कर दिखाया! OH, GOD! मज़े रहा है, Het tidak artsy बा över Maak! No, process 我 about to throw you. अज़ प्षाने बाला हो चलो इदर अज़ अज़ पर हम्ला हो रहा है अगर मैक रड़ ताइल पर कदम रख देता है एनीवेज